जब भी हमें जीवन में अपार धन और सफलता प्राप्त करनी होती है तो हम क्या करते हैं, हमें कौन सा रास्ता अपनाना चाहिए जिससे हम सदैव अमीर बने रहें, सदैव अपनी नौकरी और व्यापार में सक्सेस पाते रहें। क्या करना चाहिए कुंभ राशि वालों को ताकि उनके ऊपर कभी भी संकट के बादल कभी भी ना छाएं। तो आइए इस वीडियो से जुड़ जाइए और इस वीडियो को पूरा देखिए। पूरा देखेंगे तो आपके ऊपर कभी भी गम के, संकट के, परेशानियों के बादल नहीं आएंगे और आप हमेशा सफल रहेंगे अपनी नौकरी, अपने व्यापार, अपने घर परिवार में। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं आप सभी का। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। शनिदेव कब देंगे कुंभ राशि वालों को? शनिदेव के मैनेजमेंट को समझना होगा, धन आगमन के रास्ते अपने आप खुल जाएंगे। कुंभ राशि वाले लोग, आपका जो आर्थिक समय है, यानी जो आर्थिक आर्थिक संपन्नता है, वो अब इस वीडियो को देखने के बाद आप बढ़ा पाएंगे। तो आइए सब कुछ जानते हैं विस्तार पूर्वक। सबसे पहले ये गोचर कुंडली को आप ध्यान से देखिए, पूरी वीडियो में ये आपके साथ रहेगी। शनिदेव वर्तमान में लग्न में बैठे हुए हैं, जो लंबे समय तक रहेंगे 2023-24 तक, और अपनी ही राशि में बैठे हैं। शनिदेव की तीन दृष्टियां होती हैं, जो कि पहली दृष्टि पड़ रही है तृतीय भाव पर, दूसरी सातवें भाव पर और तीसरी और तीसरी दृष्टि दसवें भाव पर। शनिदेव कर्म के देवता है। शनिदेव कहते हैं कर्म प्रधान हूं मैं, कर्म करो, मेहनत करो, मैं तुम्हें रिजल्ट दूंगा। तो सबसे पहले आपको कर्म करना होगा। ये हर एक इंसान को करना है, हर राशि वाले को करना है। जीवन में आपके बहुत कष्ट आए होंगे, बहुत उतार चढ़ाव देखे होंगे और शनिदेव आसमान की बुलंदियों को भी छुआ देते हैं और अगर आपने सही काम नहीं किया तो आसमान से सीधे जमीन पर भी गिरा देते हैं। यानी राजा को रंक और रंक को राजा बनाने की क्षमता सिर्फ एक ही ग्रह में है। तो 24 घंटे में कल का गरीब आज अमीर हो सकता है और 24 घंटे में अमीर गरीब, गरीब अमीर हो सकता है और अमीर बहुत अमीर हो सकता है। लेकिन वक्त सभी का बदलता है, इस बात में बिल्कुल सच्चाई है। आप अभी तक असफलता की गाड़ी में बैठे हुए हैं, ये हम मान सकते हैं। तो अब असफलता की गाड़ी से उतरिए और सफलता के हवाई जहाज पर बैठ जाइए। कुंभ राशि के स्वामी हैं शनिदेव और शनि का लग्न पर बैठना अगले दो तीन सालों तक आपके लिए बहुत ही शुभ है कुंभ राशि वालों के लिए। शनिदेव प्रथम भाव और द्वादश भाव के स्वामी हैं, जैसा कि आप इस गोचर कुंडली में देख रहे हैं। प्रथम भाव आप हो गए, द्वादश भाव मुक्ति का है, खर्चों का है। बारहवां भाव खर्चों का है। वर्तमान में शनिदेव लग्न में है। जब शनिदेव लग्न में है तो शनिदेव की तीनों दृष्टियाँ मैंने आपको बताई किस किस भाव पर पड़ रही है। तीसरी, सातवीं, दसवीं दृष्टि अलग अलग भावों पर पड़ रही है। अब यही भाव जो है आपको अच्छे रिज़ल्ट देंगे, यही भाव जो है आपको शानदार रिज़ल्ट देंगे और फ़ायदा किसको होगा? आपको। और इस समय में राजयोग भी बन रहा है आपकी कुंडली में। कौन सा? शश नामक पंच महापुरुष राजयोग भी बन रहा है। शनि की तीसरी दृष्टि मेष राशि पर तृतीय भाव पर, सातवीं दृष्टि सातवें भाव पर और दसवीं दृष्टि दसवें भाव पर होगी। यहाँ पर जो तीन दृष्टियाँ हैं यही आपका बेड़ा पार लगाएगी। बहुत ध्यान से समझिएगा। आप अमीर हैं तो और अमीर हो जाएँगे, गरीब हैं तो अमीर हो जाएँगे, बहुत बढ़िया हो जाएगा, राजा जैसी जिंदगी आपकी हो जाएगी। क्योंकि शनिदेव जब भी लग्न में बैठते हैं तो राजा के समान पावरफुल होते हैं, उनके पास बहुत पावर होती है। शनिदेव के मित्र ग्रह कौन है? शनिदेव के मित्र ग्रह होते हैं शुक्रदेव। आप ध्यान से देखिए जहाँ पर इस कुंडली में सात नंबर लिखा हुआ है, क्योंकि इंसान मेहनत से तो कमाता है लेकिन मेहनत के साथ भाग्य का सपोर्ट भी मिलना चाहिए। तो भाग्य का सपोर्ट वाले घर, घर में कौन सा ग्रह का अधिकार है? वो है शुक्र का अधिकार, यानी कि तुला राशि। तुला राशि के स्वामी हो गए शुक्र। तो शुक्र से शनि की बहुत अच्छी मित्रता है, दोस्ती है। तो आपको आपके जीवन में कौन पैसा देगा, कौन लग्जरी देगा? वो देगा शुक्रदेव। तो शुक्रदेव को यहाँ पर हमें मजबूत बनाकर रखना होगा। शुक्र की राशि जो है नवम भाव में आ रही है, तुला राशि, तो हमें तुला राशि के गुणों को अपनाना पड़ेगा। शुक्र और शनि की मित्रता का लाभ उठाना है। अब शुक्रदेव जो है आपके भाग्य को चमका देंगे, तो हमेशा शुक्र को मजबूत रखिए, कभी भी आपको दिक्कत नहीं होगी। अब शुक्र क्या है? शुक्र है आपकी पत्नी, शुक्र है माँ लक्ष्मी। तो अपनी पत्नी की सलाह मानिए, पत्नी पति की सलाह माने। अगर शादी नहीं हुई है तो जो भी महिलाएँ हैं उनका सम्मान करें। वो कुछ भी उनसे रिश्ता, जो भी रिश्ता, बहन हो, माँ हो, दोस्त हो, बॉस हो, टीचर हो, सबका सम्मान करें। और अपने घर में और अपने कार्य क्षेत्र में साफ सफाई रखें, गंदगी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पर गंदगी है, कूड़ा कबाड़ भरा पड़ा है, वहाँ पे शनि भी खराब हो जाते हैं, शुक्र भी खराब हो जाते हैं। तो जितना नीट एंड क्लीन होगा आपका शरीर और आपका ऑफिस, आपका घर, आपकी अलमारी, उतना ही आपको लग्जरी और पैसा मिलेगा। तो गंदगी, पुरानी चीज़ें, जो चीज़ें आप यूज़ नहीं करते हैं, चाहे वो टूटे हुए चश्मे हो, चाहे वो सीमेंट की बोरी हो छत पर पड़ी हो, चाहे वो मोबाइल के पुराने चार्जर हो या लकड़ी के टूटे फूटे सामान हो, टूटे फूटे खिलौने हो, रद्दी हो, टूटे बर्तन हो, ये सब कुछ अपने घर से हटा दीजिए, अपने ऑफिस से हटा दीजिए। टूटे हुए पेन, बिना जो पेन चलते नहीं है उन पेनों को हटा दीजिए, जो घड़ियाँ बंद हो गई उन घड़ी को हटा दीजिए। साफ सफाई रखिए। जितनी साफ सफाई होगी उतनी ही आपके घर में लग्जरी आएगी और जितना कूड़ा करकट होगा उतनी नेगेटिव विचार और नेगेटिविटी आपके घर पे, आपके ऑफिस में, आपके कार्य क्षेत्र में आएगी। ऐसे ही अपने मोबाइल में से जितनी भी गंद बला भरा पड़ा है, अश्लील चीज़ें भरी पड़ी हैं, सब हटा दीजिए, लैपटॉप से हटा दीजिए, क्योंकि आपका मोबाइल और लैपटॉप ही आज की डेट में देखा जाए तो बैंक है। आपका मोबाइल और लैपटॉप ही आज की डेट में आपका ऑफिस है, वही आपकी लक्ष्मी है। जैसे लक्ष्मी जी के सामने आप जूते चप्पल नहीं रखते हैं, कोई गंदी चीज़ नहीं रखते हैं, शराब की बोतल नहीं रखते, मीट मछली नहीं रखते हैं भगवान के सामने, वैसे ही अपने मोबाइल में भी इस तरीके की कोई गंदगी ना रखें और अपने मोबाइल वगैरह को अपनी क्या माने, लक्ष्मी माने, क्योंकि आज की डेट पे बैंक भी अब मोबाइल में ही सिमट गया है, लैपटॉप में सिमट गया है। तो बाथरूम में जाकर मोबाइल का इस्तेमाल करना, बैठना, किताबें पढ़ना, ये सब छोड़ दीजिए। इससे भी आपकी लग्जरी में कमी आती है, इस बात को नोट कर लीजिए। शनिदेव यहाँ पर मालिक हैं, मा, मालिक यानी कि राजा हैं, बड़े मालिक हैं। तो शनिदेव की दृष्टि जो है वो आपके मैनेजमेंट को सही करेगी। तो अपने मैनेजमेंट को समझना, पहले अपने ऑफिस और घर के मैनेजमेंट को संभाला कि भैया गंदगी उंदगी से बच गए तो शुभ फल मिलेंगे। तो अब ये बात हुई कुंभ राशि वालों की, हम जो बात करते हैं, तृतीय भाव, सप्तम भाव, दशम भाव को हमें एक्टिव करना होगा अपनी इस कुंडली में से, गोचर कुंडली में से, अपनी कुंडली में से, तो लाभ के रास्ते अगले ढाई तीन सालों तक खुले रहेंगे। पैसों की समस्या का हल हो जाएगा। शनि की तीसरी दृष्टि तृतीय भाव पर पड़ रही, तो तृतीय भाव क्या है? पुरुषार्थ का है, पराक्रम का है, मेहनत का है। तो क्या करना है? आलस त्यागना है। पराक्रम वही होता है पराक्रमी जो आलस त्याग कर हमेशा तैयार खड़ा रहे। तो आपको लापरवाहियों से बचना है। छोटी बड़ी यात्राएं आपकी होंगी Business में, उनको करिए। आपको सीखने को मिलेगा कुछ नया, Education की तरफ जा सकते हैं, कुछ सीखने के लिए कोई कोर्स वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं। अपने आप को अपडेट करिए, आपने जो पढ़ा है उसको और अच्छा करिए और कोई कोर्स वगैरह करिए, अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाइए, अपने साहस को बढ़ाइए और उठ खड़े होइए, तो आपको धन की कमी नहीं होगी। अब आलस और आराम पस्ती नहीं चलेगी, चीजों को टालना नहीं चलेगा अगले ढाई तीन सालों तक। शनिदेव यहाँ पर जो आपकी दृष्टि डाल रहे हैं ये आपको धनवान बना देंगे अगर आप पराक्रमी हो गए, पुरुषार्थी हो गए और मेहनत करने वाले हो गए। अपने ज्ञान को बढ़ाइए। यहाँ पर शनिदेव क्या कह रहे हैं, हो सकता है आप सफल इसलिए नहीं हो रहे हैं क्योंकि आप पुरानी टेक्निक को लेकर चल रहे हैं, पुराने विचारों के साथ चल रहे हैं। अब जमाना बदल गया है, अब नई चीजों को अपनाइए, नई टेक्निक को अपनाइए, दुनिया के साथ चलिए, पीछे मत चलिए, आगे चलिए। तो अपने अंदर आपको यहाँ पर बदलाव लाना है, नई चीजों को, नए जमाने को, नई चीजों को अपनाना है, ज्ञान को बढ़ाना है, भाई बहन से रिश्ते बहुत बेहतर रखने हैं, उनके साथ अच्छा व्यवहार रखना है, उनके साथ अच्छी मित्रता रखनी है। तीसरे भाव को मजबूत इसी तरीके से किया जा सकता है। पराये लोग भी आपकी मदद करेंगे, दोस्तों यारों से भी मित्रता अच्छी रखें। और ये मंगल का भाव है, तो आप ये मान के चल लीजिए आपको यहाँ पर शनि की दृष्टि अच्छा स्वास्थ्य देगी, बुद्धिमान बनाएगी, सजग होंगे, धनवान होंगे। शराब और मांसाहार से जब तक आप दूर हैं तब तक आप एक अच्छे व्यापारी और एक अच्छे नौकरी में कर्मचारी होंगे। और जो लोग शनि से संबंधित काम करते हैं उनके लिए भी वारे न्यारे होंगे। और कुत्ते की सेवा करना आपको अत्यधिक लाभ देगा। तो ध्यान रखिए, कुत्ते की सेवा करिए, शनि संबंधी काम जो करते हैं उनके लिए बहुत ही बढ़िया। शराब मांसाहार से दूरी। और ये मंगल का घर है, मंगल पराक्रमी है, मंगल आलसी नहीं है, मंगल चीजों को टालता नहीं, वो अभी करता है, उसमें कल नहीं अभी। तो हमेशा अलर्ट रहिए, तो ही आपका तीसरा भाव एक्टिव होगा। और भाई बहन दोस्त यार परायों से दोस्ती रखिए, प्यार भरी बातें करिए। अब आप समझ गए, अगली दृष्टि जो है वो सातवें घर पर होगी। तो जीवन साथी, अगर शादी हो गई है तो जीवन साथी के साथ विश्वास बनाए रखें, पति पत्नी से, पत्नी पति से, रिश्तों में विश्वासघात नहीं करें। ये नहीं कि पत्नी घर पर बैठी हैं और आप वहाँ पर किसी और के साथ रंगरलियाँ मना रहे हैं या मना रही हैं। तो अगर आप अपने जीवन साथी के साथ विश्वासघात करेंगी, उसको धोखा देंगी, तो भी शनि यहाँ पर खराब हो जाएंगे। और यहाँ पे शनि उच्च के होते हैं, तो आप में जो कमियां हैं, पहली कमी तो आपको ईमानदारी रिश्तों में दिखानी है, अपने कर्तव्यों को निभाना है, पारिवारिक कर्तव्यों को और पति पत्नी को एक दूसरे के प्रति कर्तव्यों को निभाना है, और परिवार के लोगों के साथ अपने कर्तव्यों को निभाना है, और अपने काम के प्रति जो कर्तव्य है उनको भी निभाना है। जल्दबाजी से बचना है, अपने दिमाग को तेज रखना है। आप जब तक आप अपनी पत्नी या पति से रिश्ते बढ़िया रखते हैं, धन की बिल्कुल कमी नहीं होगी। आप मकान बनाएंगे, बुद्धिमान होंगे। और शनिदेव के अगर इस बात को आपने मान लिया तो शनिदेव आपको उस कुर्सी पे बैठा देंगे जहां पर बैठकर आप हुक्म चलाएंगे, लोगों को आदेश देंगे।
यहाँ पर उम्र भर आपके पास शनि पैसा देने का वादा करते हैं। अगर आप शनि के इस मैनेजमेंट को समझ लेते हैं कि हमें रिश्तों में सम्मान लेकर आना है, लड़ाई झगड़े मुकदमों में भी शनि आपको विजयी बना देते हैं, व्यापार को बढ़ा देते हैं, मित्रों से लाभ दिला देते हैं, मित्रों के माध्यम से, मित्रों की सलाह से, मित्रों के साथ से काम निकल जाता है। आप अपने चाचा के पैर छूकर आशीर्वाद लें, चार गुना तरक्की होने की गारंटी मैं लेता हूँ। ये भाव सुख का है, परिवर्तन का है, बदलाव का है। हो सकता है कि आप पुराने तरीके से व्यापार चला रहे हों, उसमें परिवर्तन करिए, जमाने के साथ जुड़ जाइए, मजबूत बनिए, निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। तो तीसरे भाव में ज्ञान को अर्जित किया, परिवर्तन को लाने की कोशिश की, ताकत को लेकर आए और सातवें भाव से हमने जो गलत था उसको सही कर दिया, एक नई शुरुआत कर दी। कई बार आप पुरानी चीज़ों पे चल रहे होते हैं, अब आप साइकिल पे चल रहे हैं तो आपको जाहिर सी बात है दो घंटे लगेंगे कहीं पहुंचने में, मोटरसाइकिल आ गई तो मोटरसाइकिल का प्रयोग करिए। तीसरा और अंतिम दृष्टि दसवें घर पर होगी, ये शनि का अपना ही घर होता है। तो आपके जो पिता हैं, आपके जो अधिकारी हैं, आपके जो उच्च अधिकारी हैं, उनसे हमेशा बना के रखिए। अपने बॉस की पीठ पीछे चुगली नहीं करिए और अपने बॉस की कुर्सी को खाने की कोशिश मत करिए। अपनी जिम्मेदारियों से मत भागिए। बॉस की नज़रों में कोई ऐसे मतलब क्या कहते हैं, चमचागिरी मत करिए। अपने काम को बनाने के लिए दूसरे को नीचा नहीं दिखाएं और चमचागिरी मत करिएगा। आप अगर ये नहीं करेंगे, अपने काम से नहीं भागेंगे, अपने निर्णय जो आपने लिए हैं उनको धीरे-धीरे पूरा करिए, अपनी जिम्मेदारियों को धीरे-धीरे पूरा करिए और आपकी आमदनी बढ़ती चली जाएगी। मेहनत आपको उच्च फलों की प्राप्ति कराएगा। और आपकी अगर शादी नहीं हुई है तो यहाँ पर आपको हो सकता है ऑफिस में ही कोई लड़का या लड़की मिल जाए जिससे आपकी बात बन जाए। विदेश यात्राएं भी होंगी, राजयोग बन रहा है। आप टिक कर काम करिए, बहुत ज़्यादा भागदौड़ मत करिए। सेल्स वाले काम यहाँ पर सफल नहीं होंगे। कुर्सी पर बैठ के जो आदेश देने वाले काम है, आदेश कौन देता है? बड़ा आदमी। तो शनिदेव यहाँ पर कुंभ राशि वालों को बड़ा बनाने आए हैं, बड़ा आदमी। और आप क्या कर रहे हैं? आप बैग लेके भाग रहे हैं। ये परिवर्तन करना पड़ेगा। टिक कर काम कर, जितना भागेंगे, जितना दौड़ेंगे, सुबह से लेके शाम तक 500 किलोमीटर मोटरसाइकिल और कार चलाएंगे, लाभ नहीं होगा। एक जगह पर टिक कर बैठकर सही मैनेजमेंट कर कर कमाएंगे तो ही लाभ होगा। इस बात को जितनी जल्दी समझ जाएं उतनी जल्दी आपकी किस्मत चमकेगी। आने वाले ढाई तीन साल यही करना है आपको। अगर इसके विपरीत जाएंगे तो नुकसान जरूर खाएंगे। तो अपने भाई बहन को गिफ्ट दीजिए, उनसे बढ़िया उनसे बातचीत करिए, उनके साथ अच्छा वक्त बिताइए, उनसे रिश्ते अच्छे रखिए, अपने दोस्तों से अच्छे रिश्ते रखिए और अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए कोई कोर्स करना है, कोई किताब पढ़नी है, किसी से कुछ जानकारी लेनी है तो उसको लीजिए और अपग्रेड रहिए और आलस को छोड़िए। हमेशा एक बटन दबते ही आप खड़े हो जाएं, आपके अंदर आलस नाम का शब्द नहीं होना चाहिए। जीवन साथी और मित्र से प्यार भरे रिश्ते रखिए, किसी के साथ गद्दारी मत करिए, रिश्तों में विश्वासघात मत करिए।
होशियार बने रहिए, आपको सफलता मिलेगी। अपने काम से प्यार करिए और अपने परिवार से, परिवार के लोगों से प्यार करिए, अपने रिश्तों से प्यार करिए, आपको कभी कोई कमी नहीं होगी। और चाचा से का आशीर्वाद लीजिए। अगला जो है वो कौन है? वो आपके जो बॉस है। घर में बॉस कौन है? पिता है। बाहर बॉस कौन है? आपके जो भी सीनियर अधिकारी हैं, जो बॉस है, उनसे रिश्ते अच्छे रखिए। उनको धोखा देने की कोशिश, कई लोग अप, कई लोग अपने बॉस को धोखा देने की कोशिश करते हैं, अरे हमने तो उसकी आंखों में धूल झोंक दी, हमने तो किया ही नहीं, उसको क्या पता। अपने बॉस को धोखा देंगे, बॉस भले आपका कमजोर दिमाग से हो सकता है, लेकिन शनि का दिमाग कमजोर नहीं है, वो आपको दंड देगा। तो अपने बॉस की सेवा करें। सेवा करने का मतलब है उनके द्वारा जो काम है उनको अपने जो जिम्मेदारियों को निभाइए, उनका सम्मान करिए और भाग दौड़ से बचिए। कुर्सी पर बैठ के काम करिए। एक वक्त में अगर भाग दौड़ करनी भी पड़े ना तो 20 काम करके आइए, ये नहीं कि 10 बार कभी इधर तो कभी उधर तो कभी इधर तो कभी उधर। जितना पैर चलेंगे उतनी तरक्की कम होगी। जितना कुर्सी पर बैठकर सही मैनेजमेंट करेंगे, अगले ढाई सालों में उतने ही बड़े आदमी आप बनेंगे। बैठकर पैसा कमाने का वक्त है। अब आप इसके विपरीत अगर भाग भाग कर करेंगे तो सफलता नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी। तो अब अगर आपको बड़ा बनना है, तरक्की चाहिए, तो इन बातों को और इन भावों को और इन लोगों को एक्टिवेट कर लीजिए, इनसे रिश्ते अच्छे कर लीजिए। आपका आने वाला ढाई साल और उसके बाद का समय सोने पर सुहागा होगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह देता हूँ, मोहर लगा के कह देता हूँ, गारंटी के साथ कह देता हूँ। अब करना आपने है। और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए, बाकी ग्रहों को भी इतना मजबूत बनाइए कि आपको हर तरफ से धन लाभ हो, हर तरफ से सेहत अच्छी रहे, सुख मिले। करिए, करिए, अब नहीं करेंगे तो क्या अगले जन्म में करेंगे? और इस बात की क्या गारंटी है कि अगला जन्म इंसान का होगा कि नहीं होगा? करिए, अभी करिए। अभी मैं एक किसी का वीडियो देख रहा था तो उसमें एक बात आई कि कौन सा ऐसा जीव है जो कभी भी सो सकता है, दिन हो या रात हो। किसी ने कहा घोड़ा, किसी ने कहा गधा, किसी ने कहा कुछ, तो उस पर आया सही उत्तर, इंसान ही एक ऐसा जीव है जो चाहे दिन में सोए या रात में सोए, वही अपने टाइम का परिवर्तन करता है। कभी रात में पूरी रात जाग ली है तो दिन में सो रहा है, दिन में बहुत काम कर लिया तो पता चला पूरी पूरी रात जाग रहे हैं। यानी कि इंसान का ही मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा बिगड़ा हुआ है। कुत्ता हो, बिल्ली हो, गाय हो, भैंस हो, उसे जहां नींद आती है वो वहीं पे सीधे पड़ जाते हैं। इंसान ने अपने सोने का, खाने का, उठने का, जागने का, नहाने का हर मैनेजमेंट बिगाड़ रखा है। तो मैनेजमेंट को जब तक सही नहीं करेंगे, समय से उठेंगे नहीं, समय से सोएंगे नहीं, समय से खाएंगे नहीं, तब तक सही काम कर भी नहीं पाएंगे। तो शनि कहता है जो नियमित हैं, जो मैनेजमेंट को फॉलो करते हैं, मैं उन्हीं का भला करता हूं। जिनका मैनेजमेंट खराब, उनका इस दुनिया में शनि क्या, शनि का बाप भी कुछ नहीं कर सकता। नमस्कार।